दोस्तों, python की इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक छोटा सा सॉल्यूशन प्रोवाइड करूंगा जिसके अंदर हम ये चेक करेंगे कि अगर हमारे प्रोग्राम में एक पर्टिकुलर वैलिडेशन अगर हमें चेक करना हो कि जो हमारा कोई भी एक रिकॉर्ड है या हम जो भी यूजर से इनपुट कराना चाहते हैं, क्या वो एम्प्टी तो नहीं है। एम्प्टी का मतलब होता है खाली, कुछ भी टाइप नहीं किया। क्या ऐसा तो नहीं है मैंने यूजर को कुछ टाइप करने के लिए कहा लेकिन उसने उसको खाली छोड़ दिया और उसके अकॉर्डिंग मेरा एल्स पार्ट चल पड़ा या फिर मेरा आंसर करेक्ट नहीं आया, कैलकुलेशन सही से परफॉर्म नहीं हुए। बहुत सारे चांसेस हैं। तो हमें हमारे यूजर के इनपुट के ऊपर वैलिडेशंस देने पड़ेंगे कि जो यूजर है अगर उसे ये कहा गया है कि भैया कोई चीज हमें प्रोवाइड करो, अपना नेम अपना एज टाइप करके बताओ, तो उसे बताना ही पड़ेगा, ठीक है, ताकि हम उसके अकॉर्डिंग अपने आगे के कंडीशंस को या अपने स्टेटमेंट्स को रन कर सके, एग्जीक्यूट कर सके, ठीक है। तो आज की वीडियो के अंदर हम लोग ये चेक करेंगे कैसे हम python के अंदर एम्प्टी वैलिडेशंस को यूज करें और एम्प्टी फील्ड्स को या एम्प्टी रिकॉर्ड्स को या जो एम्प्टी इनपुट आते हैं हमें यूजर के तरफ से उसको हम कैसे क्रॉस चेक करें, ठीक है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और एक बार जरूर प्लेलिस्ट सेक्शन को जाके देखें, यहाँ पे मैंने आपको PHP tutorial, live chat application, JavaScript tutorial, game development, Google की तरह सर्च इंजन बनाना और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित हो सकते हैं। सो मैं आ गया अपने कोड के अंदर और यहाँ पे ऑलरेडी मैंने एक फाइल सेव कर रखा है जिसका नाम है check_empty.py। अब यहां पे मैं क्या कर रहा हूं, यहां पे मैं सिंपली एक नेम नाम का वेरिएबल बना रहा हूं जिसके अंदर मैं एक नेम स्टोर कर रहा हूं, ठीक है। Let us say name is cyber space warriors, ठीक है। अब यहां पे मैं आ गया और मैंने क्या कहा, if name colon, आप डायरेक्टली ऐसे भी रन कर सकते हैं या फिर आप इसको ब्रैकेट्स के अंदर या पैरेंथेसिस के अंदर भी रख सकते हैं, एक ही बात है। If name, पहले मैं आपको रन करके दिखाता हूं और उसके बाद मैं आपको इसको वर्किंग समझाता हूं। नेम is present, अब यहां पे मैंने क्या किया, उसके बाद मैंने दूसरा कंडीशन डाल दिया else you didn't type anything, please type your name. तो मैंने कहा प्लीज टाइप your name, ठीक है। और यहां पे मैं चेक कर पा रहा हूं एक कोट मैंने मिस कर दिया है, तो इसको मुझे लगाना पड़ेगा यहां पे डबल कोट्स और सेव किया, ठीक है। ठीक है, तो मैंने डबल कोट्स को अप्लाई कर दिया। तो पहले मैं आपको इसको रन करके दिखा रहा हूं और उसके बाद मैं आपको इसकी वर्किंग को समझाऊंगा। तो यहां पे मैं लिख रहा हूं python और जो हमारे फाइल का नाम है तो कहता the is present. अब ये पता नहीं क्या हो गया, द यहां पे आएगा नेम is present. सो मैंने मैसेज पे ध्यान नहीं दिया था। तो कहता the name is present. अब देखो क्या होता है इससे, यहां पे मैंने एक नेम लिखा हुआ है, नेम नाम का वेरिएबल है जिसके अंदर क्या स्ट्रिंग पड़ा हुआ है, cyber warriors, यानी कि ये स्ट्रिंग नेम नाम के वेरिएबल में जाकर के स्टोर हो गया। अब मैं आगे क्या चेक कर रहा हूं, if name, यानी कि अगर नेम प्रेजेंट है तो, यानी कि if name is not empty, क्या वो खाली नहीं है? अगर जो वो खाली नहीं है, अगर नेम में कुछ प्रेजेंट है तो क्या करे? तो ज्यादा कुछ ना करे, स्क्रीन के ऊपर बस एक प्रिंट कर दे। क्या प्रिंट करे? The name is present, या फिर प्लीज टाइप your name. बड़ा ही सिंपल है, आप इसको बहुत ही अच्छे अच्छे वैलिडेशंस के लिए यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं यहां से हटा दूं अपने स्ट्रिंग को, अब नेम हो गया एम्प्टी। अब अगर मैं अपने फाइल को रन करूं, कहता प्लीज टाइप your name, अपना जो नेम है वो प्रोवाइड तो करो हमें, ठीक है। अब अगर मैं यहां पे एक स्पेस लगा दूं, यहां पे मैं आकर के इसको चेक करूं, कहता name is present, reason is ये ब्लैंक नहीं है, ये देख रहे हो एक डॉट आ गया, स्पेस भी एक कैरेक्टर है, भले ही वो ब्लैंक कैरेक्टर है, दिखता नहीं है, लेकिन कैरेक्टर तो कैरेक्टर होता है, ठीक है। अब हम अगर हम चाहें तो इसको हम यूजर से इनपुट ले सकते हैं, जैसे कि अगर मैं यहां पे कहूं इनपुट, और इनपुट के अंदर मैंने कहा एंटर your name. अब इससे क्या होगा, यूजर अपना नेम इनपुट करेगा और जो भी वो नेम इनपुट करेगा मैं यहां पे बुला लूंगा। अगर वो कुछ इनपुट करेगा तो बोलेगा नेम is present, या फिर बोलेगा प्लीज टाइप your name, ठीक है। तो मैंने इसको किया क्लियर, कहता है एंटर your name, तो मैंने कहा इसको अमित, कहता नेम is present. अब इसमें हम और चेंजेस कर सकते हैं और इसको और अच्छा बना सकते हैं, ठीक है। Let us say the name is present ना करके मैं यहां पे कर दूं your name is, और इसके बाद आएगा उसका नाम, जो भी उसका नाम है। अब उसको करने के लिए मैं यहाँ पे एफ स्ट्रिंग का यूज कर रहा हूं, जो कि मैंने आपको python के अंदर ऑलरेडी सिखा रखा है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो एक बार python की प्लेलिस्ट को जाके चेक करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन है। और इस जगह पे मैं क्या चाहता हूं, इस जगह पे मेरी रिक्वायरमेंट है जो भी नेम नाम का वेरिएबल है उसके अंदर जो स्ट्रिंग प्रेजेंट है वो यहां पे प्रिंट हो जाए। मैंने इसको सेव किया, अब इसको रन करते हैं, होप सो कोई एरर ना आए। कहता एंटर your name, मैंने कहा cyber warriors, तो कहता है your name is cyber warriors. अगर मैं इस बार कुछ और नेम प्रोवाइड करूं, कहता है your name is Amit, मतलब ये डायनेमिक तरीके से काम कर रहा है, मेरा दिया हुआ स्टैटिक फिक्स्ड वेरिएबल नहीं है, इनिशियलाइज्ड नहीं है, ठीक है। अगर मैं इसको इस बार एम्प्टी छोड़ दूं, कहता है प्लीज टाइप your name, मैंने कुछ भी प्रोवाइड नहीं किया, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो, आप इसके अकॉर्डिंग कुछ वैलिडेशंस को चेक कर सकते हो कि अगर वो इनपुट ही नहीं करेगा तो प्रोग्राम को आगे क्यों बढ़ाए।
डायरेक्टली उसको बोल देंगे कि पहले नेम अपना टाइप करो। बहुत ही छोटा सा लेक्चर था और मैं उम्मीद करता हूं आपको ये अच्छा लगा होगा और समझ में आ चुका होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट जरूर करें। चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.